नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल जर्दारी क्लासेज में दोस्तों उत्राखन जिल्ला सीरिज हमारी हाँ पे चल रही है और आज इसका पांचवाँ लेक्चर दोस्तों होने वाला है जिसमें हम एक और जन्पत के बारे में डिसकर्ज करने वाले हैं और यह जन्पत है टिहरी गड़वाल दोस्तों आपको हमारी उत्राखन जिल्ला सीरिज कैसी लग रही है कमेंट बोक्स में अपने राइज जरूर दें और यदि आपको complete उत्राखन जिल्ला सीरीज के नोर्स ये with map और with प्रतेग जनपत के उसमें MC को भी दे गये हैं तो link आपको मिल जाएगा वीडियो के description में तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का lecture दोस्तों शुरूआत करते हैं टेहरी जनपत के इतिहास से टेहरी जनपत की इस्थापना हती है 28 दिसब्र 1815 को किसके द्वारा तो सुदर्सन सहा के द्वारा टेहरी जनपत की इस्थापना की गई 28 दिसंब्र 1815 को क calves जगा आपको 30 दिसंब्री मिलीगा लेकिन जो यहाँ पे उतराकर्ण हिस्टी की कई बुक्स欸 उसमें 28 दिसंबर ही दिया गया है, तो सुदर्शन साहा ने 28 दिसंबर 1815 को टेहरी जन्वत की नियु डाली, अब यहाँ पे एक बार हम पहँवार वंस का इत्यास देख लेते हैं, पहँवार वंस के इत्यास में अगर हम द्रिश्ट डालें, तो ये छेत्र पहँवार वंस के अधिकार में हुआ करता था, और पहँवार वंस के एक सासकते परद्युम्न साहा, जो की सुदर्शन साहा के पिता थे, परद्युम्न साहा, परद्युम्न साहा और गोरखों के मद्या 1804 में, देरदुन के खुरबडा नामक मैदान पर एक यूर्द लड़ा जाता है, जिस 1804 से लेकर 1815 तक, यह जो टेरी का छेतर भी है और संपूर्ण गडवाल का छेतर, संपूर्ण कुमाओं का छेतर, यह किसके अधीन रहा, गोरखों की अधीन रहा, लेकिन इस बीच जो सुदर्शन साहा थे, परद्युम्न साह के पूत्र, ऐसा मान जाता है कि इन्होंने बे गडवाल छेतर था, गडवाल में जो देरदुन का छेतर आता था, यह जो बिटिस गडवाल हुआ बाद में, यानि पोड़ी गडवाल का छेतर, वो छेतर अंग्रेज नों गे लिया, और इस प्रकार उन्होंने सुदर्शन साह को कौन सा छेतर दिया, जो यह टेहरी रिया रियासत का छेत्र है। तीरी में आपका वो उत्तरकासी भी आता था। कुछ हिस्सा चमोरी और रुदर प्रयाग का इसमें सामिल था। तो इस प्रकार सुदर्सन साहा इसे पहले पहुआरवारवंस की राजदानी स्रीनगर गडवार हुआ कर थी। लेकिन आप वहां पे उस छेत्र पर अंग्रेज नों अधिकार कल लिया और सुदर्सन साहा को अपने राजदानी कहां बनानी पड़ी गणियस प्रयाग यानी तीरी रियासत में। और इस प्रकार सुदर्सन साहा द्वारा 28 दिसंबर 1815 को तीरी रियासत की इस्थापना की जाती है और इस प्रकार टेहरी जनपत का गठन होता है 28 दिसंबर 1815 को अब यहाँ पर आपको एक बाद समझने होगी कि सुदर्शन सहा ने अपने राजधानी बनाई वो बनाई थी गनेश प्रियाग पुराने टेहरी में गनेश प्रियाग के निकत गनेश प्रियाग यह वो इस्थान हुआ करता था जहांपर भिलंगना और भागिरती का संगम हुआ करता था और यहीं पर थी पुरानी टेहरी जहांपर टेहरी नरेश सुदर्शन सहा की राजधानी थी तो इस प्रकार सुदर्सन सहाथ जो पहले सासक, आप इनको कह सकते हैं, तेरी रियासत के, और तेरी रियासत की इस्थापना किस ने की थी, तो सुदर्सन सहाथ ने, सुदर्सन साह के बाद तेरी के जो सासक बनते हैं वो बनते हैं भवानी साह, भवानी साह के बाद सासक बनते हैं परताप साह, अब परताप साह के बारे में एक महतपून फैक्ट आपको नोट करना है कि परताप साह ने 1877 में एक नगर की नियू डाली, परताप नगर, और यह आसक कौन था वो था प्रताप सहा यानि आप यह भी कह सकते हैं कि प्रतम्ण सासक था प्रताप सहा जिसने अपने नाम से नगर की इस्थापना की। किर्थि साह ने भी एक अपने नाम से नगर की इस्थापना की थी किर्थिनगर की इस्थापनाこう द्वारा की गई। नरिंदर सादवारा नरिंदर नगर को अपनी राजधानी बनाया जाता है। नरिंदर सादवारा नरिंदर नरिंदर नगर को अपनी बनाया जाता है। तो नरिंदर सहा के सासनकाल में ये घटना कटी थी। नरिंदर सहा के बाद सासक बनते हैं मानुंदर सहा और मानुंदर सहा जो कि टीरी रियासत के अंतिम सासक थे। अंचास को टीरी रियासत का विले हो जाता है भारते संग में यानि उत्तर परदेश के एक जिल्ली के रोप में तो टीरी रियासत के अंतिम सासक कों थे मानुंदर सहा जबकि टीरी रियासत के प्रथम सासक या टीरी रियासत के जो संस्तापक थे वो थे सुदर्शन सहा उसके कासी को एक अलग जनपल के रूप में गठित किया जाता है तो ये इस प्रकार से दोस्तों टेरी जनपल का कम्पलीट इत्यास मैंने आपको बता दिया है वसे टेरी रियासत के जितने भी राजत है सुदरसम्चा, भवानी सा, प्रताप सा, किरती सा, नरिंदर सा और मानुंद सा, इनके बारे मैंने आपको डिटेल्स में कई बार बता रखा है जो मैंने उत्राखंड की हिष्ट्री सेरी चलाई थी, तो वो आप वहां से डिटेल्स में देख सकते हैं, अब बढ़ते हैं दोस्तों आगे और बात करते हैं टेरी जनपल की भोगलिक इस्थितिके बारे म यहां पर सबसे पहले देखेंगे पड़ोसी जिल्ले कौन-कौन से हैं तीरी जनपत के, तो यहां पर तीरी के जो पूर में इस्थित है वो है रुद्र प्रियाग, यहां पर कौन से जनपत है, रुद्र प्रियाग है, अब यहां आपको बड़ी मैप में भी तीरी जनपत क बड़ा मेब आपको दिखाऊंगा जिसमें इस पष्ट रूप से आपको pleas रिवर सिस्टम और कौन से मंदिर कहां पर है और कौन से प्रेटक किस्थाल कहां पर है वो आपको समझाने का प्रयास करूंगा तो पूर में हो गया रुदरप्याग, पस्तिम में हो गया यहाँ पे देरादून, यहाँ पे हो गया देरादून, उसके बाद उत्तार में हो गया उत्तरकासी, यहाँ पे हो जाएगा आपका उत्तरकासी, और दक्षिन में आ जाएगा आपका पोड़ी, पोड़ी गढ़वा तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि जो टेरी जनपद है वो उत्राखंड के चार अन्य जनपदों से सीमा बना रहा है तो वो कौन-कौन से जनपद है रुत्रप्याग, उत्रकासी, देरदुन और पोड़ी और टेरी जनपद इस प्रकार से पूर्ण रूप से आंतरिक ज जनपद का मतलब आप समझ रहे होंगे कि यह पूर्ण रूप से उत्राखंड के ही जनपदों से सीमा बनाता है नहीं किसी राज से सीमा साजा करता है नहीं किसी अंतराष्टिया सीमा यानि किसी अन्य देश से सीमा साजा करता है यह पूर्ण रूप से उत्राखंड के ही अ अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं टीरी जनपत के परमुक परियाटक इस्थालों के बारे में। सबसे पहले आप यहाँ पर दे सकते हैं मुनिकी रेती, मुनिकी रेती कहा है तो यह तीरी जनपल में रिसी केस में है और इसी मुनिकी रेती में आप देखते होंगे यहाँ पर लक्षमन जूला पूली भी है दोस्तों, रिसी केस में, तो मुनिकी रेती कहा है तीरी जनपल मे रिसी केस में इस हित्र है और मुनिकी रेती के निकट एक अन्य छेत्र भी है तपोवन नामक छेत्र तो वो भी ठीरी में आता है रिसी केस में तो को रिसी केस आप रिसी केस देखते होंगे रिसी केस जो छेत्र है वो उसका कुछ इसा देरदोन में आता है कुछ इसा पोड़ कहा है तो यह मुनिकी रेती में बना है मुनिकी रेती टेरी और स्वर्गासरम जो की पोड़ी में पढ़ता है क्योंकि देखो इस प्रकार से नहीं यह टेरी है यहाँ पे हम लिख रहा है यह मुनिकी रेती है और ये पोड़ी है यहाँ पर ये स्वर्गास्रम है तो मुनिकी रेती और स्वर्गास्रम को जोड़ता है जानकी सेतुपुल यानि ये तिहरी और पोड़ी गड़वाल को जोड़ता है जानकी सेतुपुल तिहरी में ये मुनिकी रेती परिस्ट है और स्वर्गास्रम जोकि पोड़ी गड़वाल है तो मुनिकी रेती और स्वर्गास्रम यानि टीरी और पोड़ी को जोड़ने वाला पुल है जानकी सेतुपुल जानकी सेतुपुल ये किस नदी पर बना हुआ है तो ये बना हुआ है दोस्तों गंगा नदी पर गंगा नदी पर बना हुआ है जानकी स पदकालिन जो सियम थे त्रिवेंदर रावत उन्होंने 20 नमबर 2020 को इस जानकी सेतुपुल का उदगाटन किया जो की गंगा नदी पर बना हुआ है और 346 मेटर इसकी लंबाई है और यह मुनिकी रेती और स्वर्गासरम को जोड़ता है यानि टिहरी और पोड़ी के बीच य पूछे जा सकते हैं उसके बाद दूसरा इससाल है तपोवन यह मुनिकी रेती के निकटिसित है और इसी तपोवन में एक परसिंद पुल भी है लक्षमन जूला पुल के निर्मान की बात करें तो 1889 में इस पुल का निर्मान किया गया था लेकिन पुना इसका जो जिर्ण जूला पुल यह का है यह आपका तपोवन में है उसके बाद नेक्ष्ट जो इस्थल है वो है आपका खेंट परवत खेंट परवत यह आप अगर आप टेरी गए होंगे कभी जो पर उपर टेरी नगर है अभी तो टेरी नगर के सामने ही दिखता एक परवत जिसका नाम है और इस परवत को दोस्तों आच्री परवत या परियों का देश या आच्रीयों का देश या अपसरों का निवास इस्थल भी कहा जाता है और एक बार यह प्रस्ण एक्जाम में पूछा जा चुका है कि परियों का देश किसे कहा जाता है तो खेंट परवत को कहा जाता है प परवतपर दोस्तों खेंट खालो मंदिर भी इसी था है, खेंट परवतपर, नेक्स इस्तल है यहाँ पर चमबा, चमबा एक परसिद इस्तल है, टीरी गड़वाल जनपत का, और टीरी का एक मुख्या नगर आप इसे कह सकते हैं चमबा को, क्योंकि चमबा सेंटर पॉइंट ह गया टीरी का, अगर आपको टीरी जनपत में जाना है, तो चमबा से जाओगे, अगर आपको रिशिकेस जाना है, तो चमबा से आपको गुजरना होगा, मसूरी हो गया, या आपको टीरी में है और आपको कहा जाना है, आपको स्रीनगर गड़वाल जाना है, तो आप चमब पूछा जाता है कि गबर सिंग नेगी किस युद में सहीद हुए थे पर थम इसे युद में न्यूवे चेपल युद में हो गए थे तो यहां पर वो सहीद हो जाता है और उसके बाद इने विक्टोरिया क्रोस से सम्वानित हुए था तो इनसे एक महत्वपून प्रेशन अक इनकी जनमस्तली चमबा और यहां पर गबर सिंग नेगी इसमारक भी इसे तए गबर सिंग नेगी चोक भी वहां पर चमबा में आपको देखने को मिलेगा गर आप कभी चमबा गये होंगे उसके बाद दोस्तों चमबा के निकट सरदेयो सुमन जी की जनमस्तली भी है जोल 440 मेटर, तो 440 मेटर लंबी जो कि चमबा सुरंग है और ये किस मार्ग पर है तो रिशिकेस धरासू राष्तिय राज मार्ग पर जब आप रिशिकेस से कभी जाओगे तो फिर अब आपको उपर चमबा नहीं जाना पड़ेगा अगर आप रिशिकेस से उत्तरकासी जाना चा क्योंकि जब भी आप चंबा गे होंगे चंबा के उपर काफी ट्रैफिक लग जाता है इसलिए मैंने आपको पूर में ही बता दिया है कि सेंटर पॉइंट है चंबा टीरी गडवाल का हर जगा से स्रीनगर से गाड़ियां को अगर रिस्केस जाना होगा तो वो चंबा आएगी रिस्केस से अगर कहीं भी जाना होगा उत्रकासी जाना होगा या स्रीनगर गडवाल जाना होगा तो वो गाड़ी चंबा आईगी तो चंबा के उपर काफी traffic लगता जिसे कारण यहाँ पर सुरंग निर्मेत की गई और ये सुरंग risk case और उत्तरकासी मार्ग पर है risk case से यह सुरू होती है उत्तरकासी मार्ग पर यह खुलती है तो चंबा में risk case 300 मार्ग पर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रताप नगर के बारे में प्रताप नगर जिसकी इस्थापना हुई थी 1877 में और इसके जो संस्थापक हैं वह हैं प्रताप सहा प्रताप सहा ने प्रताप नगर के इस्थापना 1877 में ये थी प्रताप नगर से एक महत्वपून प्रस्ण बनता है इसका पुराना नाम क्या था तो प्रताप नगर का पुराना नाम था ठांगधार ठांगधार प्रताप नगर का पुराना नाम और प्रताप नगर में एक प परताब नगर में, परताब नगर एक तैसित एक ब्लोक है अभी, टहरी जनपत का, तो परताब नगर के बारे में जितने हैंगी महत्तव पून फैक्ट ते ये बने आपको यहां पर डीटेइलस में बता दिये हैं, इससे जदा प्रशन परताब नगर से नहीं बनेगे, परता प्रियाग पड़ा और इस थल को दोस्तों सुदर्शन तीर्थ और इंद्र प्रियाग के नाम से भी जाना जाता है। प्रसिद मंदिर ये कहां इसित है तो ये देव प्रियाग में है और ऐसा माना जाता है कि यहां पर भगवान राम ने रावन को मानने के बाद तपस्या भी की थी इस रगुनाथ मंदिर में और आदी गुरु संक्रा चारे जी ने इस मंदिर की प्रतिस थापना की थी जो रग मैंने भी बता चुका हूँ नरिंदर नगर की जो इस्थापना की गई 1921 में नरिंदर सा द्वारा जो की टीरी रियासुत के सा सकते और 1925 में नरिंदर सा ने इसको अपने राजधाने भी बनाये था जहां पर राजमहल था वहां पर आनंदा होटल आपने देखा होगा है नई टीरी जो की टीरी जनपत का मुख्यालय है नई टीरी को बसाये गया बाद में क्योंकि जो पुरानी टीरी है जहां पर पहले टीरी रियासुत के राजधानिया हुआ करती थी वो पुरानी टीरी वहीं पर गणेस प्रियाग भी हुआ करता था तो वहां पर डैम बन जिसके कारण गणेश प्रयाग और पुरानी टेरी वो डोप चुकी है, तो इसके कारण वहाँ से लोगों को क्या को प्रत्साबित क्या गया नई नई टेरी में, तो नई टेरी टेरी जनपत का वर्चमान में क्या है, मुख्याले है, तो ये प्रमुख इस्थल दोस्तों जितने भी थे टेरी जनपत के, इससे बाहर प्रमुख इस्थलों से क्वेशन नहीं बनेगा, डिटेल्स में मैंने आज यहाँ पे इसके बारे में चर को बताये था और रगुनात मंदिर यहां पर ऐसा माना जाता है कि स्री राम ने रावन को मानने के बाद तपस्य भी किय थी और इस मंदिर का जो पुनर इस्थापना की थी वो आदिगुरु संक्राचार जी नहीं की थी और इस रगुनात मंदिर को किस सेली से बनाए गया है द्रिवन सेली से यह आपका रगुनात मंदिर है यहां पर पिक्चर में आप दे सकते हैं द्रिवन सेली से बना हुआ है देव प्रया का रगुनात मंदिर उसके बाद जो न्याष्ट मंदिर आता है यह है पलेठी का सूर्य मंदिर एक मात्र सूर्य मंदिर है टेरी जनपद किसने की? तो ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर जो लेख मिलते हैं वो आदि वर्मन और कल्यान वर्मन के मिलते हैं और भार्द्य पुराचत्तों इभावजवरा 1968 में दोस्तों इस मंदिर में इस्थित लेखों का अध्यान किया जा चुका है तो यह लेख किसके मिले हैं तो यह लेख मिले हैं आदि वर्मन और कल्यान वर्मन के आदि वर्मन और कल्यान वर्मन के लेख और यह लेख किस लिपी में लिखे गए हैं तो यह लिखे गए हैं ब्रामी लिपी में जो कि इस पलेटी के सूर्य मंदिर में ये लेख मिले 1968 में भारत्य पुरात्य इभाद द्वारा इन लेखों की खोद की गई थी ब्रामी लिख में ये लेख हैं और ये हैं आदि वर्मन और कल्यान वर्मन के तो महित्वपुन पूछा जाता है कि पलेटी का सूर्य मंदिर का है ये आपका टेरी जनपत के हिंडोला खाल में इस इता है उसके बाद यहाँ पे जो next मंदिर है वो है सेम मुखेम मंदिर परसिद मंदिर है सेम मुखे मंदिर कि भगवान स्रीकर्ष ने वहाँ पर आये थे, वहाँ के जो उसमें गड़पती हुआ करते थे, रमोली गड़के वो थे, गंग रमोला, किस प्रकार उनसे उसके मुलाकात होती है, तो इस प्रकार मैंने आपको काफी डिडियल्स में सेम मुख्य मंदिर के बारे में एक स्पे एक तीसरे साल, यह जिसको कहते हैं तिसाली मेला, यह मंग सीरस महा में आज़ित किया जाता है, यह एक साल को छोड़कर तिसाली मेला इसे कहा जाता है, इस इस्तान पर रमोली गड़के गड़पती गंगो रमोला का राज्य हुआ करता था, और स्रीकृष न भगवान वहा वर्तमान में भी की जाती है, उसके बाद यहां पर है बुड़ा केदार मंदर, बुड़ा केदार मंदर यह बिलंगना विकास खंड में इसे था है, और बिलंगना छेतर में बुड़ा केदार जो मंदर है, यहां पर दो परसिद नदियों का संगाम भी होता है, बुड़ा क संगम होता है बुढ़ा केदार में और ये दोनों नदियां भिलंगना नदी की परसिद सहायक नदिया हैं बुढ़ा केदार जो ये मंदिर है ये किस भगवान को समर्पित है तो भगवान सिव का प्राचीन मंदिर है बुढ़ा केदार मंदिर और इस बुढ़ा केदार मंदि में उसके बाद जो next मंदिर है वो है सुरकंडा देवी मंदिर ये टेरी में सुरकोट परवत पर इसीत है और एक महत्रपुन प्रस्निय बनता है कि सुरकोट जो परवत है ये किस स्रेणी में आता है तो मद्दे हिमाले स्रेणी में ये आता है सुरकोट परवत मद्दे हिमाले परवस्रेनिका एक परमुक स्रेंकला है सुरकोड परवत जहां पर ये सुरकंडा देविय मंदिर इसीत है सुरकंडा देविय मंदिर जो की माता सती का एक परसिद सक्ति पीठ है और इस मंदिर की पुजा किसके द्वारा होती है तो जो वहाँ पर इस्थानिय लेखवार ब्रामन है उनके द्वारा वो इस मंदिर के पुजारी होते हैं परसिद लेखवार ब्रामन सुरकंडा मंदिर के अगर बात करें तो यहाँ पर माता सती का सर गिरा था तो यह माता सती का एक परसिद सक्ति पीठ है उसके बाद नहीं जो मंदिर है वो है चंदर बदनी मंदिर यह भी माता सती का एक परसिद सक्ति पीठ मंदिर है और चंदर बदनी जो मंदिर है यह कौन पीठ भी कहा गया है तो महत्वपूर्ण प्रस्णिय एकजाम में पूछा जा सकता है कि चंदरबदनी मंदिर को इसकंद पुराण के केदारखंड में क्या कहा गया है भूनेश्वरी पीठ ये भी मातासती का एक प्रसिद्ध सक्ति पीठ है चंदरबदनी मंदिर ये दो सातों मंदरियां पर ज्वाला मुखी मंदिर ये भी आपका तिहरी गड़वार में इसे ता है और ये आपका घंसाली तहसिल के विने खाल में देवगार नामक इस्थान पर यह निग घंसाली में यह गंसाली छेतर में कुझापूरी मंदिर ये नरिट नरट नगर से आगे जो हिंडोला खाल छेतर है उसी के निकट है कुझापूरी मंदिर और ये भी मातासती के सकते पीटों में से एक है यहांके जो पुजारी होता है वो है भनडारी राजपूत बंडारी राजपूत कुझापुरी मंदिर के पुजारी होता है जो की कुझापुरी मंदिर में पूजा करता है और ये कुझापुरी मंदिर माता सथी के सक्तिपिटों में से एक है उसके बाद है बाल खिलेशवर मंदिर बाल एखलेवश्वर मındिर, ये का हैं तो ये भी आपका, तिहरी में इसे तय है, बाल गंगा नदी के तड़पर बाल गंगा के तड़पर उसके बाद है, मनिकनाथ मंदिर, यह बिलंगना गाटी में बिलंगना गाटी उसके बाए जोस्तों धूंदेश्वर महादेव मंदिर ये है किर्दिनगर में अलक नंदा के तड़पर है धूंदेश्वर महादेव मंदिर किर्दिनगर टहरी जनपर का हिस्ता है ठीक है तो ये महत्वपूर मंदिर जो भी थे टहरी जनपर में उनके बारे मैंने आपको डिटेल्स में यहाँ पर बता दिया है यह सुरकंडा मंदर है ठीक है तो काफी अच्छी जगह है सुरकंडा मंदर अगर आप कभी गए नहीं है वहाँ तक तो आप जरूर जाएं वहाँ पर विजिट कीजिए परमुख मंदर थे टेरी के वो मनें आपको यहाँ पर डिटेल्स में बता दिया है दोस्तों अब हम बात करते हैं टेरी जनपत के परसिद मेले और परमुख यातरों के बारे में दोस्तों आपको यह सीरीज कैसी लग रही है कमेंट वोक्स में जरू बताएं और जो मैं यहां पर आपको बता रहा हूँ इसके details notes अगर आपको चीए तो link आपको मिल जाएगा वीडियो के discussion में वहाँ पर सभी जनपदों के details notes with mcq और with map वहाँ पर दे गए हैं तो उसको आप जरूर ले दोस्तों lecture देखने के बाद उसको आप revise करें तो उससे आपकी पकड़ मजबूत हो जाएगी जो जनपद series में आपको करा रहा हूँ complete आपको अगर आपको याद करनी अच्छे से तो lecture देखने के बाद दोस्तों एक या दो बार आपको revise जरूर करना है या तो आप same notes बनाए बीडियो देखकर लेकिन अगर आपको बनवने notes यह तो link आपको मिल जाएगा बीडियो के discussion में उस PDF को आप download कीजिए बीडियो के discussion से तो शुरुआज करता है पहले परसिद मेलों के बारे में पहला मेला है मौन मेला मौन मेला यह जोनसारी जनजाती का परसिद मेला और यह लगता है आपका जोनपुर छेतर में इस मेले के विशेषता यह है कि इसमें मसली पकड़नी की प्रतियोगिता की जाती है और इसलिए इस मेले को मचमोन मेला भी कहते हैं मचमोन मेला या मोन मेला यह कहां आयुद किया जाता है टिहरी के जोनपूर छेतर में और ये किस नदी पर आयुद किया जाता है अगलार नदी पर ठीक है तो मोन मेला अगलार नदी पर इसको मचमोन मेला भी कहता है और ये जोन सारे जंजाती का परसिद मेला है जो कि जोनपूर छेतर में आयुद किया जाता है दूसरा है सेम मुखे मेला ये परताब नगर के सेम मुखे में आयुद किया जाता है मुखे में गाओं के उपर सेम मुखे में मंगसीर समाह में ये मेला आयुद किया जाता है और ये परतेक तीसरे साल आता है ये इसको तिसाली मेला भी कहा जाता है और ये मंगसीर समाह में आयुत किया जाता है तीसरा है रवाई किसान मेला रवाई किसान मेला दोस्तों ये मलेथा गाउ में आयुत किया जाता है साइद मैंने पिछली बार जब एक बार ये लेक्चर पुड़ाए था तो वहां पे अब बेर्ची का कमेंट आरता है कि सर रवाई तो उतर कासी में है तो फिर ये मेला टीरे में कैसे लगता है टीरे के मलेथ अच्छेतर में लेकिन दोस्तों देखो इसका भी इस्थान से कोई मतलब नहीं है जो रवाई किसान मेला है ये कहां लगता है मलेथा गाउ में मलेथा गाउ में ठीक है मलेथा गाउ में ये आईद किया जाता है मलेथा गाउ ये मादो सिंग बंडारे की जनमिस्तली है मलेथा गाउ रवाई किसान मेला मलेथा गाउ में आईद किया जाता है उसके बाद सहीद नागेंदर सकलाने और बहुलो बरदारी विकास मेला ये लगता है कीर्टिनगर में उसके बाद रनभूत मेला तो ये लगता है टेरी जनपत की नेलचामी पट्टी में ये कार्तिक महा में आयुद किया जाता है और इस मेले में जो राजसाई के समय विभिन युद्ध हुए थे उस में मारे गए लोगों की याद में लगता है रणभूत मेला तीरी चनपत की नयलचामी पट्टी में उसके बाद तिलका देवी मेला तिलका देवी मेला ये बाड की टिबा मेला ये भी टेरी के जोनपूर छेतर में लगता है और एक प्रस्ण में पूसे जाता है कि नाग टिबा का है तो ये टेरी के मसूरी में इसीत है ये मसूरी का कुछ छेतर देरादन में आता है कुछ छेतर टेरी में आता है लेकिन ये मसूरी का जो छेतर टेरी में आता है वहाँ पर है नाग टिबा चंदरबदनी मेला तो यह लगता है चंदरबदनी मंदिर में तो यह प्रसिद मेले जो भी लगता है टेरी जनपत में वो मैंने आपको यहाँ पर डिटेल्स में बता दिये हैं अब दोस्तों बात करता है टेरी जनपत की प्रमुख यात्रो यह आईज़ की जाती है टीरी में टीरी के बिलंगना छेतर से बिलंगना में एक गाउं है घुत्टु गाउं बिलंगना के घुत्टु गाउं से यातरा प्रारम की जाती है और ये यातरा पमाली कांठा से होते हुए खतलिंग गलेशर टक जाती है खतलिंग गलेशिया खतलिंग महादेव यात्र ये कहां आजित की जाती है टेरी में टेरी के बिलंगना शेतर में उसके पाद दूसरी यात्रा है पमाली कांठा केदारनाथ यात्रा तो ये पमाली कांठा से होते हुए रुदर प्या के केदारना तक जाती है और ये यात्रा अगस्त सिदंबर माव में आजित की जाती है तीसरी यात्रा है गुरु मानिकनाथ यात्रा ये टेरी जन्पद में परतिवर्स आजित की जाती है और ये लगबक पांच दिवसिया यात्रा होती है गुरु मनिकनाथ यात्रा तो ये भी आपकी तेरी जन्पत में आज़िश की जाती है चोतिय सहसरताल महासरताल यात्रा तो ये यात्रा भी एक परसिद यात्रा है तेरी जन्पत की तो चार यात्रा है महत्वकों है तेरी जन्पत की जो आपको BCS तोर पर note करनी है अब दोस्त हम बात करेंगे ठीरी जनपत की परमुक नदियों के बारे में लेकिन उससे पहले एक बार आपको map के माजम से समझना होगा complete map आपको समझा लेता हूँ एक बार ठीरी जनपत का और इसमें बताऊंगा reverse system ठीक तो एक बार ध्यान देजिए यहां पर इसको आप एक बार पूरा देख लिए जाई किस प्रकार का map है फिर मैं जोम करूँगा इसको ठीक है तो यह ने जोम कर लिया है यह टीरी यह उपर है टीरी के उतर में उतरकासी तो उतरकासी एक इस्ताउसे बहती हुई यह पोहिं जाती है आपके तेहली में इस प्रकार से यह आरी अभागीड़ती नदी ठीक है भागीड़ती नदी जब आती है भलड्याना में तो भल्ड्याना में यहाँ पर एक नदी इसके साथ संगम करती है जिसका नाम है जलकुर नदी जलकुर नदी ये लंगाओं के उपरी छेतरों में विभिन छुट-छुटी नदियों से मिलकर ये बनती है लंगाओं से गुजरती है जलकुर नदी लंगाओं के इस नदी के तट पर है लंगाओं एक मुख्य मार्केट है तेरी जनपत के प्रताप नगर विकास घंड का मुख्य मार्केट लंगाओं तो लंगाओं के निकट से जलकुर नदी आगे बढ़ती है और बिलंगना में भागिरती से संगम करती है फिर यह भागिरती आगे बढ़ती है और यहां पर इसी भागिरती नजी पर है दोबरा चांटी पुल यह मैं आपको जो रिवर सिस्टम बताये था उसमें मैंने इसके बार में काफ़ी डिटेल्स पर आपको बताये थी फिर यह मैं आपको डिटेल्स में बता लिता हूँ जो डोबरा चांटी पुल है यह तीरी डेम के उपर बना हुआ है और इसका उद्गाटन हुआ था आठ नॉम्बर दोजार बीस को इसके द्वारा तो ततकाली जो मुख्य मंत्री थी त्रिवंदर रावजी द्वारा इस पुल की कुल लंबाई दोस्तों 725 मेटर कुल लंबाई है लेकिन अगर बात करें सस्पेंशन जो जूला पुल है उसकी लंबाई है 440 मेटर क्योंकि यह पुल देखो इस प्रकार से ठीक है यह तो आपका जूला पुल है जो डैम के उपर है बिल्कुल लेकिन यह पुल क्या है कि इधर काफी लंबा है और इधर भी थोड़ी इसकी लंबाई है तो अगर हम यहां से लेकर यहां तक बात करें तब तो इसकी लंबाई है 725 मेटर लेकिन अगर हम सिर्फ इस जूला पुल की बात करें जो बिल्कुल किसके उपर बना हुआ है डैम के उपर बना हुआ है तब इसकी लंबाई कितनी है वो है 440 मेटर तो अगर पूसा जाता है कि जूला पुल की लंबाई कितनी है जो दोबरा चांटी जूला पुल है तब है 440 मिटर लेकिन दोबरा चांटी पुल की कुल लंबाई कितनी है यहां से लेकर यहां तक तो यह हो जाईए आपकी 725 मिटर अब आप समझ गयोंगे और इसके जो कुल चोड़ाई है वो है 7 मिटर इस पुल का जो डिजाइन तयार किया गया था वो कोरियन कमपणी योसिन द्वारा किया गया था ठीक है वैसे इसके बारे मैंने अलग से स्पेसल बीटर भी बना रिखिये लेकिन पूरे डिटेल्स मैंने यहां पर भी आपको समझा दी है तो डोबरा चांटिकुल और इस प्रिकार फिर यह आगे बढ़ता है और यहां पर यह देखो यहां पर ठीक है यहां पर यह टेरी बांद बना हुआ क्योंकि इस छेतर पर जो टेरी बांद बना हुआ है यहां पर यह छेतर नवा करता गणियस प्रियाग गणियस प्रियाग गई है और इसी गणियस प्रियाग में भाइगरती और बिलंगना का संगम हुआ करता था अब भाइगरती की जो प्रमुक सायक नदी है जो की तेहरी में जिसका संगम होता है वो है बिलंगना तो अब हम बिलंगना के उद्गम के बारे में पहले बात कर लेता है यह बिलंगना नदी ठीक है यह बिलंगना बिलंगना का उद्गम कहां से हो रहा है यह है खतलिंग गलेशियर यह आपका तेहरी और हुद्रप्याग में इसे थे है खतलिंग ग्लेसियर यहां से उद्गम होता है बिलंगना का और इस प्रकार बिलंगना आगे बढ़ती है और यहां पर बिलंगना पर एक पावर प्रोजेक्ट भी है ठीक है बिलंगना हाइट्रो पावर प्रोजेक्ट बिलंगना नदी पर उसके बाद बिलंगना आगे और पहुंँ जाती है घंसाली में घंसाली में बिलंगना की दो परसिद सायक नदी यहां पर संगम करती है तो यहां से आ रही है धर्म गंगा और यहां से आ रही है बाल गंगा ठीक है बाल गंगा और धर्म गंगा जब बाल गंगा और धर्व गंगा आगे बढ़ती है तो ये बुड़ा केदार मंदिर के समीप संगम करती है और फिर आगे इसको बाल गंगा के नाम से ही जाना जाता है बाल गंगा आगे बढ़ती है और घंसाली में संगम करती है भिलंगना से तो बिलंगना और बाल गंगा कभी संगम हो चुका है फिर भिलंगना नदी आगे वड़ती है और पहुंच जाती है गणियस प्रियाग में जहां पर वर्तमान में तीरी डैम बना हुआ है और इस परकार दोस्तों ये भागिरती से संगम करती है तो तीरी बान किस नदी पर बना हुआ है ये भागिरती बान होगे आपर ठीक है टीरी बान से आगे निकलती है जब ये अब इस नदी को भागरती नदी ही कहा जाता है क्योंकि मुख्य नदी कौन थी भागरती नदी भिलंगना इसमें संगम कर चुकी है तो ये भागरती नदी आगे बढ़ती है यहाँ पर कोटे स्वरबान गडवाल होते हुए, खेरतिनगर होते हुए, अलकनंदा नदी आ रही है, तेरी और पोड़ी के सीमा बनाती हुए, यह पोड़ी गडवाल है, और फिर यह देव प्रियाग में है, प्रोपर तो देव प्रियाग वो तेरी में है, ठीक है, तो देव प्रियाग में यह संगम कर बहते है भायवरती से अलगनन्दा और भायवरती का संगम यहाँ पर हो गया। और पीर और टिरी की सीमा बनाते हुए गांगज वड़ रही है। यहाँ पर यह अन्य नदी सा संगम करती है जिसका नाम है है हमवल-IGN यहाँ पर यह वसिष्ट आस्रम भी है और यह वसिष्ट कुंड भी है ठीक है अगर आप इस मैप को लेना चाहते है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्कुशन मिल जाएगा जो पोड़ी जनपत के डिटेल से नोट्स वाली पीडियाफ है उसी में आपको यह मैप भी मिल करती है फिर आगे बढ़ती है और यह पहुँझाती आपकी यहाँ पर यह फूल चट्टी नामा खिस्तान यह पटना जलपरपात यह पोड़ी में है ठीक है यह रिस्केज का छेतर आगया यह रिस्केज का इस परकार से तो यह उपर इसा टेरी में है यह नीचला इसा पुल है यह फिर आगे बढ़ता है यहां पर सवर्गासरम, रहा है मुनिक के रेती और सवर्गासरम, पोडी में है यह है यह पोड़ी और मुनिक रेती है टीरी गड़वाल में, तो टीरी गड़वाल के मुनिविरेती और पोड़ी के स्वर्गा स्रम के मदेख सित है, जानकी सेतुपुल फिर यहां देखो यह कौन से नदी पर है गंगा नदी पर, और फिर गंगा नदी आगे बढ़ रही है, तो पुरा रिवर्स चेतर आगे है, यह मसूरी है और यह कंप्ती जलपरपात यह टेरी गड़वाल में है, मसूरी के टेरी गड़वाल में है आपका कंप्ती जलपरपात ठीक है, धनोल्टी चेतर आगे है, सुरकंड़ा देवी मंदिर है, यहां पर यह काना ताले यहां पर यह नरिल्दर नगर का छेतर है और यह आप देखो यहाँ पर घनसाली होगे यहाँ पर यह लंगाओ है यह प्रताब नगर है यह मुखेम है और यहाँ पर सेम नारजा मंदिर बिल्गले उत्रकासी की सीमा पर है क्योंकि इसके अगर आप पार जाओगे तो सिद्धे आप उत्रकासी पहुँझाओगे एक है दो पहाड अगर आप पार करते हो तो यह complete दोस्तों मैंने आपको बता देए यहाँ पर यह दोवरा चांटिपूलवी हो चुका है तो अब आपको पीडफ के मादम से समझाने वाला हूँ तो बागिरती नदी जिसका उत्गम होता है गोमक उत्तरकास से और टीरी में इसकी कौन-कौन ही सायक नदिया है भिलंगना नदी परसिद सायक नदी इसकी बिलंगना नदी का उत्गम होता है खतलिंग गलेशियर से और इसका संगम गणियस प्रियाग में भागिरती नदी से होता है बिलंगना की दो परसित साइक नदी है बाल गंगा और धर्म गंगा बाल गंगा और धर्म गंगा का संगम होता है बुड़ा केदार में और फिर यहाँ से आगे बढ़ती है और फिर बाल, गंगा और भिलंगना का संगम होता है गहन साली में ठीक है फिर नेक्स्ट यहाँ पर जो नदी है जलकुर नदी ये भढल्याना चेतर में भागिरती से संगम करती है फिर अलग नंदा नदी जो की देव प्रियाग में भाग्रती से संगम करती है और देव प्रियाग के आगे भाग्रती को गंगा नदी के नाम से जाना जाता है भाग्रती को सास का जाता है जब की अलग नंदा को बहू कहा जाता है तो पूरा रिवर्स सिस्टम यहाँ पर कम्प्लीट हो चुका है अब बात करते हैं टेरी जनपत की परमुक परियोजनाओं के बारे में कौन कौन से टेरी बांध परियोजना यह है भाईरती और बिलंगना नदी पर गणियस परियाग में ठीक है जो टेरी बांध आप देखते हैं टेरी बांध और मैंने इस पर सल अलग से वीडियो बना रही है क्योंकि अगर मैं यहाँ पर टेरी बांध के बारे में बताने लग जाओ तो 20 या 30 मिनट एस्ट्रा यहाँ पर लग जाएंगे इसलिए दोस्तों सही ही रहेगा क्योंकि मैं यहाँ पर जनपल सीरीज में आपको महतोपून फैक्ट बता रहा हूँ टेरी बांध के बारे में इस्पेसल वीडियो मैंने अलग बना रही है और उसी वीडियो मैंने दोबरा चांटे फूल के बारे में भी चर्चा कर रही है तो उसको आप डिटेल्स में देखना है तो सर्च की दे तेरी बांध बाई जर्दारी क्लासिस उसके बाद कोटेस और बांध पर्यूजना ये भी आपकी किस नदी पर है तो ये भी आपकी भागरती नदी पर है भागरती ये हो जाएकि भागरती और भिलंगना क्योंकि जब भागरती और भिलंगना संगम करती है तो फिर ये आगी बढ़ती है तो ये भागरती नदी ही कहलाती है तो कोटिस्वर बांद परियुजना ये भागिरती नदी पर है उसके बाद कोटली भेल परियुजना ये देव परियाग में इसित है गंगा नदी पर कोटली भेल परियुजना जाला कोट परियुजना ये है धर्म गंगा पर धरब गंगा पर और बिलंगना बांध परियुजना तो यह आपकी बिलंगना नदी पर तो यह पांच महत्रपून परियुजना जो की टेरी जनपद में इसीत है उसके बाद बात करते हैं टेरी जनपत के परमुक तालों के बारे में तो पहला ताल यहां पर सहस्त्र ताल सहस्त्र ताल यह खतलिंग ग्लेशर के पस्सी में इसीत है और यह ताल गडवाल छेतर का सबसे बड़ा और सबसे गहरा ताल सबसे बड़ा सबसे गहरा गड़वाल का ठीक है गड़वाल का सबसे बड़ा और सबसे गहरा ताल कोन है तो वह है सहस्तर ताल जो कि टीरी में इसित है दूसरा यहाँ पे मांसर ताल इसे मंसूर ताल भी कहा जाता है तीसरा ताल है वासुकी ताल ये दोस्तों रुदर प्रियाग और टेहरी में साइक तुरोप से इसे ताए और इस ताल का जो पानी रहता है वो लाल रहता है वासु की ताल का पानी चोधा है महासर ताल महासर ताल ये दो कटोरेनमा तालों से निर्मित है तो इसले इसको भाई बहन ताल भी कहा जाता है भाई बहन ताल किसे कहा जाता है तो ये कहा जाता है महासर ताल को पांचवा है अपसरा ताल ये टीरी के बुढ़ा के दार के पास इसे तै और इस ताल को आचरी ताल भी कहा जाता है आचरी ताल या अपसरा ताल छटा है यहाँ पर यम ताल ये हमेशा बर्फ से ढखावा रहता है और साथवा है जराल ताल तो ये साथ महत्वपूर ताल सहसर ताल जो कि सबसे बड़ा और सहपसे गहरा ताल है गड़वाल का मांसर ताल इसे मंसूर ताल भी कहा जाता है वासुकी ताल जिसका रंग लाल मैं इसके जल का जो रंग है वो लाल है और ये रुद्रप्याग और ठेरी में साइंग द्रोप से है महासर ताल इसको भाई बहन ताल भी कहा जाता है अपसरा ताल ये ताल इसे आशरी ताल भी कहता है यम ताल हमेशा बर्ब से ढखावा रेता है और नेक्ष्ट है जराल ताल उसके बाब परमुक कुंडों के अगर बात की जाए तो कौन-कौन से कुंड है यहाँ पर वसिष्ट कुंड ये आपका रिसिकियस से लगबगे 16 किलोमेटर दूर है गंगा नदी के तटपर मैंने मैप में भी बताया था ये वसिष्ट आस्रम वसिष्ट कुंड है गंगा नदी के तटपर दूसरा है बेताल कुंड ये देव प्रयाग में है सूर्य कुंड भी आपका देव प्रयाग में है ब्रह्म कुंड भी देव प्रयाग में और भासकर कुंड ये भी आपका देव प्रयाग में है तो ये चारों कुंड, बेताल कुंड, सूर्य कुंड, ब्रह्म कुंड और भासकर कुंड कहा है देव प्रियाग में जब कि वसिष्ट कुंड कहा है रिसी केस, टेहरी के रिसी केस में परमुख गुफाओं की बात की जाए तो वसिष्ट गुफा ये भी काएं आके रिसी केस में है विसोनात गुफा है बुगडेशर गुफा और वामन गुफा है ये आपकी देव प्रियाग में तो सभी गुफाएं आप यहां पर इस प्रिकार दे सकते हैं परमुख गुग्याल कौन कौन से है टेरी में तो मासरताल गुग्याल हो गया उसके बाद है जुराई गुग्याल खतलिंग गुग्याल खारसोली गुग्याल कोटली गुग्याल इसको अपसराओं गुग्याल भी कहा जाता है और पमाली कांठा गुग्याल ये टेरी में प् बात करें, glacier, glacier कौन सा है, टेरी में, तो खतलिंग glacier है, ये टेरी और उद्रप्याग में साइंक तरूप से है, यानि टेरी और उद्रप्याग दोनों के सीमा परिसित है, खतलिंग glacier, और जलपरपात कौन सा है, एक मातर जलपरपात, केमपटी फाल जलपरपात, ये कहा है, मसूरी में इसित है, मसूरी से लगए कि पंदरा किलोमेटर दूर है, या जलपरपात, तेरी जनपरपात की और, तेरी के सीमा में है, केमपटी फाल जलपरपात, और ये किस छेतर में आता है, तो मसूरी छेतर में मसुरी का जो कुछ हिस्सा है क्योंकि जो इधर का हिस्सा है टीरी के और तो टीरी में ये कम्टी फाल जलबरपात तो complete मैंने आपको यहाँ पर बता जिया है रिवर्स सिस्टम, परमुकुंड, परमुक्ताल, परमुगुफाई और परमुक्ताल जलबरपात इसका आप स्क्रिम सोट वे दोस्तों ले सकते हैं अब आगे बढ़ता है और बात करता है टीरी में इसे तो परमुक संस्थान कौन-कौन से है तो एक यहाँ पर हिमालेय नचात्रवेज साला यह आपकी इसकी इस्थापना हुई थी 1946 में और यह कहाँ इसी दर तो यह है देवप्रिया के तेरी गड़वाल के देवप्रियाग में इसके संस्थापका कौन थे आचार्य चक्रधर जोसी जिने इसकी इस्थापना की थी और इसका उद्दे से क्या है ग्रहों और उपग्रहों वा खगोलिया घटनाओं का अवलोकन करना हिमाले नेचतर वैजचाला का उद्दे से है तो यह कहाँ है आपकी देवप्रियाग में दूसरा है टीस्डिसी इंस्ट्टूड ओफ हैड्रो पावर इंगिनरिंग एंड टेक्लोजी यह कहाँ है यह भी आपकी टेरी गडवाल में है टेरी डेम के निकटर जो भागिरती पुरम है बागिरती पुरम टेरी गडवाल में है और इसकी इस्ताफ़ना 2011 में होई थी किसके नवारा उद्गाटन के अगेटिस का सुसील कुमार सिंदे द्वारा तीसरे राज्य पुलिस प्रसिक्षन अकादमी, इस्टेड पुलिस ट्रैने अकेडमी ये कई बार एकजाम में प्रस्ण पूछा जा चुका है, ये आपका नरेंदर नगर में इसित है, इसकी स्थापना हुई थी एक मई दोजार ग्यार को, और इसकी स्थापना किसके द्वा ना की थी, तो ये तीन महत्तपूण सनस्थान जोकी टिहरी में इसित है, उसके बाद दोस्ताओं बात करता हैं टिहरी के परमुक ब्यक्तियों के बारे में, पहले बैकते हैं परसित ब्यक्ति형 इंद्रमणी बड़ोनी जी इंद्रमणी बड़ोनी जी ने उतराःखंड का गांदी भी कहा जाता है और इनका जन्म 24 दिसंबर 1924 को कहा हुआ था अखोडी गाउं टेरी गड़वाल के अखोडी गाउं में इंदर्वनी गड़ोनी जी का जन्म हुआ था इंदर्वनी गड़ोनी जी को उत्राखंड का गांदी कहा जाता है इनके महितपून इनके बारे म नत्यकी जहां की प्रदसित की थी। उसके बाद 1961 में ये गराम अखोडी के गराम प्रधान बनते हैं। उसके बाद 1979 में उत्राखन करांधि दल के गठन में इन्होंने विशेस भूमी का निभाए थी। 7 अगस्ट 1994 को दोस्तों प्रधक राजी की मांग के ये आमरन अंजन पर बैढ़ जाते हैं। और 18 अगस्ट 1999 को इनका निधन हो जाता है। गांधी इंदर्वानी बड़ोनी जी को। आगे बढ़ते हैं सुन्दरलार बहुगुणा जी के बारे में जान लेते हैं। सुन्दरलार बहुगुणा का जन्म होता है 9 जनवरी 1927 को मरोडा गाउं टिहरी गडवाल में। और इनका निधन हाली में 2021 में 21 मई 2021 को हुआ था। इनका उपनाम है व्रच मित्र। व्रच मित्र के नाम से जान जाता है सुन्दरलार बहुगुणा जी को जो की एक परसिद परियावरण वित थे। यहां पे आप देख सकते हैं बहुगुणा जी को। सुन्दालाल बहुगणा प्रसेद प्रियावड़न वी तो जैसे मैं आपको बता चुका हूँ और एक सामाजी कारे करता थे इनके द्वारा 1949 में तीरी गड़वाल में ठकर बापा होस्टल की इस थापना भी की गई थी ठकर बापा होस्टल 1949 में इस थापित किस के द्वारा सुन्दालाल बहुगणा जी के द्वारा सुन्दालाल बहुगणा जिनको चिप को आंधुलन का प्रणेता भी माना जाता है अब इनके प्रमख पुरुषकारों से महत्वपन प्रसने पूसे जाते हैं 1981 में इनको पदमिसरी पुरुषकार से सम्मानित किया गया था लेकिन सुन्दरलाल बहुगणा दी ने पदमिसरी पुरुषकार को वाप्रिस लोटा दिया अस्विकार कर दिया था उसके बाद 1987 में दराइट लेवली हुड अवार्ची ने सम्मानित किया गया उसके बाद 1984 में राष्ट्य एक्ता पुरुसकार 1985 में वरत्ष मानव पुरुसकार 1987 में सवसोती सम्मान और 1989 में रुरकी विश्विजालेदवारी ने सामाजिक विज्ञान में डॉक्टर की मानद उपादी प्रदान की गई थी 1999 में इन्हें गांधी सेवा सम्मानित किया गया था जबकि 2009 में ने पद्मे विभुसन पुरुसकार से सम्मानित किया गया था तो ये थे सुन्दरलाल भवगना जो कि एक परसिद परियावरणविद और सामाजिक कारे करता थे और इनका निदन भी हो चुका है 21 मई 2021 को वरच मित्र के नाम से इन्हें जाना जाता है उसके बारे विश्विश्चर दत सक्टलानी एक और परियावरणविद और इन्हों ने दोस्तों बहुत सारे वरच्चों का रोपन गिया था और ऐसा मान जाता है कि लगभग 50 लाग से अधिक वरच्च इन्होंने लगाये थे विश्विश्विश्चर दत सक्टलानी जी ने इनका जन्म होता 2 जून 1922 को पुजार गाउं टीरी गडवाल में और 18 जनवरी 2019 को इनका निधन भी हो जाता है अब इनको जान जाता है वरच्च मानव की नाम से देखो यहाँ पर वरच्च मित्र कहा जाता है सुंदरलाल बहुगणा जी को लेकिन वरच्च मानव किसे कहा जाता है तो विशिवसर्दत सक्टलानी जी को यह एक इंपोर्टन प्रस्ट में पूछा जाता है एकजाम में पुरुषकारों की बात की जाए तो 1986 में ने इंदरा प्रिदर्शनी अवार्ड से सम्मानित किया गया था उसके बाद यहाँ पे गबर सिंग नेगी इनकी जनम इस्थाली है टेरी का चंबा यहाँ पर इनका जनम हुआता जनम इस्थान चंबा टेरी गडवार और जनम इनका हुआता 21 अप्रेल अठाउसो 25 को अब देखो यहाँ पे इनके सम्वन में जो महित्वपूर्ण फैक्ट बनते हैं यह प्रथम विश्व युद में यहाँ पे गई थे जब तो युद्ध की तारिके 10 मार्च 1915 और इस युद्ध में यह सहीद हो जाते हैं युद्ध का जो इस्थान ता वो था न्यू चेपल फ्रांस में फ्रांस में प्रथम विश्व युद्ध में यह लड़ने गये थे 10 मार्च 1915 को यह सहीद हो जाते हैं तो किस युद में ये सहीद हुए थे न्यू चेपल युद में जो कि फ्रांस में है इस्थान रेजिमेंट इनकी कौन सी थी तो दूसरी बटालियन 49 गडवाल राइफल्स ये इनकी रेजिमेंट थी और ब्रिटिस सरकार के सबसे बड़े सम्मानिय नहीं विक्टोरिया क्रोस से इन्हें सम्मानित किया गया था जब ये पर्थम उश्रीट में सहीद हो जाते हैं नेक्ट यहां पे जो परसिद बेखते हैं वो है जस्पाल राणा जस्पाल राणा इनका संबंद है निसाने बाजी से सूटिंग से ठीक है जर्मिन का अठाइचन 1976 को चिलामो गाउं टि कीते थे और वहां से इन्हें एक रिकोर्ड बनाये था कोमन वेल्थ गेम में 1905 में लगातार आट स्वरन पदक जस्पाल राणा को गोल्डां गवाई के नाम से भी जाना जाता है परमुक अब अगर देखें तो 1904 में जस्पाल राणा को अर्जन पुरुसकार से सम्मानित किया गया था और 2020 में इन्हें द्रोनचार पुरुसकार से भी सम्मानित किया जा चुका है तो ये हैं दोस्तों जस्पाल राणा एक सूटर एक निसाने बाज और ये हैं चिलामो गाउं तिहरी गड़वाल की इनके सम्मान में जो भी महतुपून फैक्ट थे वो मैंने आप को यहाँ पर डिटेल्स में बता दिये हैं उसके बाद है सिर्देव सम्मन सिर्देव समन जिनका जन्म 25 मई 1916 को जोल गाउं टिहरी गड़वाल में होता है इनके पिता का नाम था हरीराम बड़वनी और इनकी माता का नाम था तारा देवी जबके इनकी पत्ने का नाम है व 84 दिनों का इनने आमरण अंशन किया था जिसके बाद इनके मृति हो जाती है सहीद हो जाते हैं उसके बाद जो जन्ता का आक्रोस फोड़ता है उसके कारण कहीं ना कहीं जो टेरी रियासत के सा सकते वो सोचने पर मजबूर हो जाते हैं और उसी का प्रणाम था कि कुछ समय एक एसी रियासत थी कि जो जब भारत सोतंतर हो गया था वो तब भी उसका विले नहीं हो पाये था भारत्य संग में वहां पर आप सबी जानते हैं आपने जब उतरा भारत का इतियास देखा होगा जो सासक विले नहीं करना चाला था वो उसकी मर्जी थी तो इसी प्रकार तेरी रियासत भी 1947 में उसका विले नहीं वो पाये था, तो स्रदेव सुमन जो की जनभावना में इतनी आपे करांति फेला चुके थे, तो फिर वहाँ पे टेरी रियासत में जनता का विद्रो होता है, फिर सासक को जो राज़ थे टेरी रियासत के मानुंदर साथ 1949 में उन्हें विले पत्र पर हर्स्ठाक्चर करने पड़ते हैं, तो स्रदेव सुमन, चोटव वर्ज की मात्र आयो में लगबाग इन्होंने सत्यागरा में भाग ले जा था, और 15 दिन तकी जेल भी गए थे, 1936 में इन्होंने सुमन सोराव नाम से कविताय भी अपनी परकासित की थी, 1937 में सुमन सोरव नाम से कविताई इनोंने प्रकासित की थी 1938 में दिल्दी में अखिल भारतिया परवतिया जन सम्मिलन का आज़न हुआ जिसमें सुर्देव सुमन और बदिर्दत पांडे जी ने भाग लिया था 1938 में सिननगर में राजनीतिक सम्मिलन में पिर्थक राज की मांग रखी थी सरदेव समन ने काफी दूर दर्ची थे सरदेव समन उसकी बाद 1928 में इन्होंने गड़देश सेवा संग की इस्थापना की थी 30 दिसंबर 1943 को टेरी जिल में इन्हें बंद कर दिया जाता है यानि इन्हें कैद किया जाता है और 21 फरवरी 1944 को सरदेव समन पर राज द्रोह का मुकदमा भी चलाए जाता है 39 फरवरी 1944 को सरदेव समन ने अंसन आरम किया था लेकिन फिरवी जो तीरी में जो राजसाई सबता थी वो मानने को तयार नहीं थी इनका मुख्य उज yhtीस था कि तीरी में परजय मंदल की इस्थाप न करना लेकिन राजसाई साथ मानने को तयार नहीं था इन्होंने तीन मईए 1944 को आमरन अनसन शुरू कर दिया और आमरन अनसन जब इन्होंने शुरू किया तो लगातार 84 दिन तक दोस्तों बिना खाए पिये 84 दिन की भूकरदाल के बाद 25 जुलाई 1944 को सरदेव सुमन सहीद हो जाता है सरदेव सुमन सहीद कब हुए 25 जुलाई 1944 को सरदेव सुमन के बारे में जो भी महतपूर्ण तक थे वो मैंने आपको यहाँ पर डिटेल्स में बता दिये हैं अब बात करते हैं तिहरी की प्रमुक्स समसामाई घटनाओं के बारे में पिछले दो या तीन सालों की जो महतपूर्ण करंट अफिर्स घटनाए हैं उनके बारे में समसामाई घटना क्योंकि इस जिल्ला सिरिज की यही महतपूर्ण विशेशता है कि यहाँ पर में प्रतेग जनपत के जो करंट अफिर्स है जो समसामाई घटनाए वो भी आपको यहाँ पर बता रहा हूँ देश के सबसे लंबे सिंगल लेन सस्पेंसन ब्रिज का उदगाटन आठ नॉमबर 2020 को तिहरी में किया गया तिहरी जो डैम है उस पर यह बनाए गया है डोबरा चांटी पुल उसका नाम है डोबरा चांटी पुल ठीक है इस पुल की तो कुल लंबाई वो है 725 मेटर 725 मेटर कैसी है देखो यहाँ पर आप देख रहे हूँ ठीक है तो यहाँ से लेकर और इस परकार यह पुरा यह पुल है यहाँ पर यह है लगबग 725 मेटर लेकिन अगर जूला पुल यानि सस्पेंसन ब्रिज की बात की जाए जो डैम के उपर है यहाँ से लेकर और यहाँ तक तो यह है दोस्तों यहाँ पर इसके लंबाई कितनी है तो इसके लंबाई है 440 मेटर जबकि यहाँ से लेकर और यहाँ तक यह कंप्लीट जो इसके लंबाई है वो है 725 मेटर तो देखो यहाँ से दो परकार के प्रसन बन सकते हैं कि डोबरा चांटी पुल की कुल लंबाई कितनी है 725 मेटर डोबरा चांटी पुल में जो जूला पुल है उसके लंबाई कितनी है तो 440 मेटर कुल चोड़ा इसकी 7 मेटर है और पुल का जो डिजाइन तयार किया गया था वो कोरियन कमपनी यो सिंद्वारा किया गया था डोबरा चांटी पुल की गाथा पुस्तक एक पुस्तक के दोस्तों ये लिखी है सीसपाल गुसाई ने सीसपाल गुसाई ने एक पुस्तक लिखी है डोबरा चांटी पुल की गाथा कई साल लग गये थे इस पुल को बनने में, 2006 से लगबग ये पुल का निर्मान आराम हो गया था, पुल की गाथा, डोबडा चांटी पुल की गाथा, ये किस ने लिखी है, पुस्ता के तो 60 पाल गुसाईने, इस पुल को बनाने का जो निर्मान का लगबग शुरू हो गया 2006 से, क्योंकि 2006 में जब टेरे डैम कंप्लेट रूप से भर जा पाया पाया पानी से, तो जो अन्य छोटे पुल थे, वो डूब जाते हैं, तो आवाज आहे का जो मार्ग था विशेश तोर पर पर प्रताब नगर छेतर के वासी थे, उनको बड़ी दिक्कत हो गई थी, कोई यहां पर बड़ा पुल था ही नहीं, सब चोटे-चोटे पुल थे जहां पर सिर्फ चोटे-चोटे वाहन या चोट-चोटी बसें या चोटे-चोटे ट्रक जा सकते थे, बड़ी गाड़ी कोई जाए नहीं सकती, जैसे रोडवेज बस हैं, यह जाए नहीं सकती, तो इसलि गंगा नदी पर इसका निर्मान क्या गया है और ये मैंने आपको अपी मैं आपके माधियम से भी बताया ये मुनिकी रेती और स्वरगास रम को जोड़ता है इसका उजगाटन बीस नॉमबर दोजार बीस को मुख्या मंतरी त्रिवंदर रावाजीदवारा किया गया और इस पुल के लंबा है ये 306 मीटर नेक्स यहाँ पे टेरी के चमबा सेर में बनी 440 मीटर लंबी टनल ये आप जैसकते हैं यहाँ पे ये टनल है चमबा सेर के नीचे से ये निकले हुई है और ये आपकी जो निकलती है रिसिकेस से धरासू हाईवे पर जो उतरकासी हाईवे है, रिसिकेस हाईवे से उतरकासी हाईवे पर ये खुलती है, और इस सुरंका निर्मान BRO यानि Border Road Organization दुआरा किया गया, इस सड़ा के कुल लंबाई है 440 मीटर और इसका उद्गाटन 26 मई 2020 को सड़ा को परिवायन मंतरी नितने गड़करीजी द्वारा वीडियो कॉनफरेंसिंग के जरिए किया गया था उस समय लोगडाउन लगा था कॉर्मा के कारण तो वर्चुल रूपस इन्होंने वीडियो कॉनफरेंसिंग के मादम से 26 मई 2020 को टीरी के चमबा सेर में जो ये 440 मीटर लंबी टनल बनी इसका उद्गाटन किया नेक्टन यहां पर वर्चु दोजार बाइस में गंतंदर दिवस पर राजपत पर होने वाली जो परेड थी उस पर दिवभिम उतराखंट की कौनसी जहांकी परदसिट की गये थी तो दो जार बाइस में डोवरा चांटी पुल की जहांकी 2022 में इससे पहले अगर हम बात करें 2021 की तो 2021 में केदाना धाम केदाना धाम की जहां की उसके बाद 2019 में 2020 में नहीं हुई थी ठीक है 2019 में अनासक्ति आस्रम आस्रम की जहां की परदसित की गए थी और 2018 में अगर देखें तो ग्रामीन परेटा उसके बाद 2015 में केदाना से धाम पुन्डार निर्मान की जहां की यहां पर परदसित की गए थी तो 2022 महतोपून है दोबरा चांटे पूल की जहां की परदसित की गए थी उसके आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्योंकि देखो समसमाई घटना है यह सभी महतोपून घटना है थी जहां से क्योंकि दोबरा चांटे पूल से तो एक बार प्रसन पूछा भी जा चुका है ठीक है और अभी और प्रसनियां से पूछे जा सकते हैं नेक्स्ट एक टीरी जनपद का राजनीतिक और प्रसासनिक धाचा तो टीरी जनपद में जो कुल विदानसवा सीटे हैं वो छे विदानसवा सीटे हैं देवप्रिया, नरिंदरनगर, परताबनगर, घनसाली, तीरी और धनोल्टी इसमें जो घंसाली विधान सभा सीट है ये स्सी यानि अनुसूचित जाती है तो आरक्षित है विकास खंड की अगर बात करें तो नो विकास खंड या बलोग हैं टीरी में नरिंदर नगर, चंबा, जोनपुर, थोलधार, परताब नगर, जाकनीधार, हिंडोनाखाल, देवपरियाग, कीर्ति नगर और बिलंगना घंसाली ये नो विकास खंड हैं टीरी जनपद में आंकड़े जो को यहां पर जन्संक्या के तो कुल जन्संक्या है 6,18,932,2011 की जन्गना के अमसार जन्गनत्व है 170, लिंगाउन पाते 1078, कुल साख़चरता पर्दिसात है 76,36% जिसमें पूरो साख़चरता है 89.76% जबकि महिला साख़चरता है 64.28% तो यह दोस्तों मैंने कंप्लीट आपको बता दिया है तीरी जन्पद के बारे में इस से बाहर तीरी जन्पद से कहीं से भी प्रस्न नहीं बनेंगे इसके डिटेल्स नोट्स आपको वीडियो के डिस्कृशन में लिंक दिया गया है वहाँ से आप इसके PDF डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको यह लेक्शर पसंद आए वीडियो कैसे लगे कमेंट बॉक्स में जरू बताएं मिलते हैं दोस्तों नेक्ट लेक्शर के साथ अब तक लिए धन्यवाद